Guys welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक नई वीडियो। तो इस वीडियो में मैं दीज और दोज के बारे में बताऊंगी। तो जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में दिस और दैट के बारे में बताया था, अब मैं आपको दीज और दोज के बारे में बताऊंगी। तो दीज और दोज बहुत ही एक आसान टॉपिक है। इस टॉपिक को अगर आपने एक बार समझ लिया तो ये बहुत आराम से आप कर सकते हैं। तो इसको हम जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे बहुत सारी पिक्चर्स ऐड कर रखी हैं। तो सबसे पहले मैं आपको समझा देती हूँ दीज क्या होता है और दोज क्या होता है। तो हमने पिछली वीडियो में समझा था कि दिस मतलब क्या होता है। दिस मतलब कि कोई भी एक चीज़ जो हमारे पास हो, और दैट मतलब क्या होता है, कोई भी एक चीज़ जो हमसे दूर हो, मतलब फार हो। वैसे ही दीज और दोज है। दीज मतलब क्या होता है, ये सब। तो सब मतलब कि वो बहुत सारी चीज़ें होंगी। सो दीज मतलब होता है कोई भी बहुत सारी चीज़ें जो आपके नियर हों, आपके पास हों। और दोज मतलब होता है कोई भी बहुत सारी चीज़ें जो आपसे दूर हों, आपसे फार हों। जैसा कि आप इस पिक्चर में भी देख सकते हैं, ये बहुत सारी टॉफ़ीज़ हैं। अगर ये दो हों या दो से ज़्यादा हों तो उसमें दीज लगेगा या दोज लगेगा, लेकिन अगर ये एक होगा तो इसमें दैट या दिस लगेगा। ठीक है, तो सबसे पहले है दीज. दीज मतलब होता है आ, कि जो हमारे नियर हो, और ये जो टॉफ़ीज़ हैं ये इस गर्ल के नियर हैं। सो ये क्या है, दीज हैं। तो आ, हम सोच सकते हैं कि ये हम हैं, मतलब मैं, अगर आप ये कर रहे हो तो आप इसे सोच सकते हो कि ये आप हो और ये टॉफ़ीज़ आपके नियर हैं या फार हैं। नियर हैं तो ये क्या होगा, दीज. और ये जो मफिन्स हैं या कपकेक्स हैं ये आपके नियर हैं या फार हैं, फार हैं, तो इसमें क्या होगा, दोज. बहुत इजी है। नेक्स्ट है, ये क्या है, ये एप्पल्स हैं और एप्पल्स हमारे हैंड से फार हैं, तो इसमें क्या होगा, दी दोज होगा, क्योंकि जो हमारे हैंड से फार होते हैं उसमें होता है दोज, और जो हमारे हैंड के नियर होता है उसमें होता है दीज. तो ये एप्पल्स हमारे हैंड के नियर हैं, सो इसमें क्या आएगा, दीज. अब हम नेक्स्ट एग्जाम्पल पे चलते हैं। इधर हम देख सकते हैं एक बॉय है और यहाँ पे टॉयज़ हैं, तो हम कंसिडर करेंगे कि ये आप हो और इसमें आ, इसमें ये जो टॉयज़ हैं ये इस बॉय से दूर हैं, फार हैं, तो इसमें क्या आएगा, इसमें आएगा इसमें आएगा those. तो इसे हम क्या बोलेंगे? Those are toys. ठीक है, अब ये क्या है? ये बॉय है और इस बॉय के हाथ में ही, इस हैंड, इसके हैंड में ही टॉयज हैं। सो ये तो इसके बहुत ज़्यादा नियर हैं, तो इसमें क्या आएगा? This is, these are, sorry this, अगर ये एक टॉय होता तो इसमें आता दिस, लेकिन अगर ये बहुत, क्योंकि ये बहुत सारे पाँच छः टॉयज हैं तो इसमें क्या आएगा? these. ठीक है, तो जिसमें जो चीज़ हमारे नियर होती है और बहुत सारी होती है उसमें क्या आता है? these. और जो चीज़ हमारे फार होती है और हम बहुत सारी होती है उसमें क्या आता है? Those. ठीक है, अब हम इसकी एक एक्सरसाइज कर लेते हैं। तो चलिए इस वर्कशीट को कर लेते हैं। ये बहुत ही इजी वर्कशीट है। तो इसमें भी हमें ऐसे ही देखना है, हम, हम सोचेंगे कि हम यहाँ पे इस बिल्कुल सेंटेंस के एंड होते ही खड़े हुए हैं एंड हमें देखना है कि ये जो चीज़ें हैं ये हमारे नियर हैं या फिर फार हैं। तो ये क्या है? कार्स हैं। तो कार्स में, और ये कार्स हमारे क्या हैं? नियर हैं या फार हैं? नियर हैं। और ये बहुत सारी कार्स हैं, लाइक दो कार्स हैं, तो इसमें क्या आएगा? these. इसमें आएगा these. ठीक है, नेक्स्ट है ये, ये है काइट्स, और ये काइट्स बहुत सारी हैं और इसी के साथ ये काइट्स जो हैं ये हमारे नियर हैं, तो इसमें भी क्या आएगा? these. ठीक है, तो मैं इसके ऊपर लिख रही हूँ because ये बहुत छोटा बॉक्स है। नेक्स्ट है ये एप्पल्स, और एप्पल्स हमारे से नियर हैं या फार हैं? फार हैं, तो फार में क्या आता है? Those. नेक्स्ट है ये बॉल्स। बॉल्स हमसे नियर है या फार है? फार है, तो इस नियर है, तो ये नियर है बॉल्स, तो इसमें क्या आएगा? these. तो these are balls. Next है ये बुक्स। बुक्स हमसे नियर है या फार है? फार हैं, तो इसमें क्या आएगा? Those. Those are books. Next है डैश आर कंप्यूटर्स। ये कंप्यूटर्स फार हैं, तो इसमें क्या आएगा? Those. Those are computers. Dash are trees. तो ये ट्रीज हमसे नियर हैं क्योंकि हम इस सेंटेंस के खत्म होते ही यहाँ पे खड़े हुए हैं, तो ये हमसे नियर हैं, तो इसका क्या होगा?
These, because near के साथ क्या आता है? these, और ये बहुत सारे हैं तो इसमें these आएगा। लेकिन अगर ये सिर्फ वन ट्री होता तो इसमें क्या आता? दिस। नेक्स्ट है डैश आर टेंट्स। तो ये टेंट्स हमसे नियर है या फार है? फार है, तो इसमें क्या आएगा? Those. नेक्स्ट है टीवी। टीवी हमसे नियर है या फार है? नियर है, और तो फिर इसमें क्या आएगा? These. These are TVs. Next है डैश आर लैम्प्स। ये क्या है? लैम्प्स, और लैम्प्स हमसे क्या है? फार हैं, तो इसमें क्या आएगा? Those, because जो भी हमसे फार होते हैं उसमें क्या आता है? Those. नेक्स्ट है चेयर्स और या फिर सोफा हम बोल सकते हैं। तो ये सोफा हमसे नियर है या फार है? तो इसमें क्या आएगा? ये नियर है तो इसमें आएगा these. ठीक है, तो ये बहुत इजी इजी है। अब हम ये होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो क्योंकि ये बहुत इजी है और आपको होप ये समझ आ गया होगा क्योंकि बहुत इजी इजी है these और those. अगर आपको कुछ भी क्वेरी है, कुछ भी परेशानी है समझने में, मेरे को कमेंट्स में बताइएगा, मैं आपको ज़रूर बताने की कोशिश करूँगी। तो होप आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching.